आलीशान कोठी, नौकर-चाकर, अपार संपत्ति, बड़ी कंपनी की मालकिन सब कुछ तो था सोना के पास। यथा नाम तथा काम। मिट्टी को हाथ लगाती सोना बन जाता। बस कमी थी तो साथी की। एकाकीपन उसे कसक देने लग गया था। अपने माँ-बाप की इकलौती संतान होने के बावजूद सोना की वसीयत में तो ज़्यादा संपत्ति नहीं मिली थी, लेकिन इंजीनियरिंग की पढ़ाई करके वह कब नौकरी करते करते एक बड़ी कंपनी की मालकिन बन गई, पता ही नहीं चला। उसके कुशल हाथ और प्रबल बौद्धिक बल उसे सीढ़ी दर सीढ़ी ऊंचा उठाता जा रहा था। बस शारीरिक सौंदर्य से ईश्वर ने पूर्णतः वंचित ही रखा था उसे। जीवन के पैंतालीस बसंत पार कर चुकी सोना को कभी कभी स्त्री तुल्य स्त्रियों से रश्क होता था कि ईश्वर उसे कोमलता देना ही भूल गए। एक एक दिन ऑफिस में एक नवयुवक हाथ जोड़ता हुआ आया कि मैडम, मुझे जॉब की बहुत ज़रूरत है। मेरी माँ का अभी निधन हुआ है। घर में और कोई नहीं है। उस युवक की बातों में सोना को कुछ सत्यता लगी और उसने उसे जॉब पर रख लिया। घर आने पर उस सुदर्शन युवक का चेहरा सोना की आंखों में बार बार आ रहा था। अगले दिन सोना ने उसे बुलाकर उसका नाम पूछा तो ज्ञात हुआ कि आकाश नाम था उसका। करीब पैंतीस वर्षीय आकाश सोना की नज़रों से ओझल नहीं हो रहा था। कुछ समय विचलित रहने के बाद सोना ने अपनी उम्र से छोटे आकाश के सामने विवाह प्रस्ताव रख ही दिया। मौजूदा हालात को देखते हुए आकाश ने भी विवाह के लिए रजामंदी दे दी। सोना के तो मानो शुष्क जीवन में सुरम्य बहार आ गई हो। विवाह उपरांत सोना ने वर्षों से दबी अपनी इच्छाओं को साकार करने के लिए बाहर जाने का प्रोग्राम बनाया। आकाश भी जीवन के आभाओं से लड़ते लड़ते मानो सुख के सागर में आ गया हो। सोना ने अपनी कुरूप काया को बाजार के महंगे से महंगे सौंदर्य प्रसाधनों से सजाना शुरू कर दिया। छह महीने कब गुजर गए पता ही नहीं चला। एक दिन रविवार को आकाश अपनी बालकनी में बैठा तो उसकी नज़र सामने एक युवती पर गई जो धूप में अलमस्त बैठकर केश सुखा रही थी। उसकी उसका अप्रितम सौंदर्य और युवा अवस्था आकाश को बेचैन कर गई। सोना की प्रौढ़ अवस्था उसे अब कुछ विमुख करने लगी थी। एक दिन सोना को कंपनी के काम से बाहर जाना पड़ा। अचानक दरवाजे की घंटी बजी तो सामने उस सुंदर चेहरे को देखकर आकाश हतप्रभ सा हो गया। नीला नीलम नाम है मेरा, मुझे दही लेना है आपके यहाँ से। आकाश नीलम को एकटक देखता रहा। फिर अचानक उसकी तंद्रा टूटी और उसने दही दिया। नीलम और आकाश ने एक दूसरे का परिचय दिया। फिर दोनों एक दूसरे से मिलने के बहाने ढूंढने लग गए और दोनों का आकर्षण बढ़ने लगा। दोनों के बीच हंसी ठिठोली होने लग गई। एक दिन अचानक नीलम ने आकाश से कहा, तुम मुझे अच्छे लगते हो। आकाश ने नीलम से कहा, मैं विवाहित हूँ। लेकिन उसके अंदर का कमजोर पुरुष नीलम की ओर आकर्षित करने लगा। आकाश और नीलम दोनों अक्सर मिलने लग गए।
एक दिन सोना कंपनी के काम से बाहर गई थी। नीलम मौका देखकर आकाश के पास आ गई। अचानक दरवाजे की घंटी बजी। सामने सोना को खड़ी देखकर नौकर ने पूछा, अरे मेम साहब, आप एक दिन पहले ही आ गई? हाँ रामू, मीटिंग कैंसिल हो गई थी, इसलिए मैं जल्दी आ गई। रामू ने तुरंत सोना को नीलम के अंदर होने की खबर दी। सोना नौकर रामू को शांत कराते हुए तुरंत घर से बाहर चली गई। सोना की अनुभवी नज़रें सब समझ चुकी थी, लेकिन वो आकाश से सच्चा प्यार करती थी और अपने प्यार को बदनाम नहीं करना चाहती थी। अगले दिन सोना नियत समय पर घर आई और उसने आकाश के सामने ऐसा व्यवहार किया जैसे उसे कुछ पता ही नहीं। एक दिन सोना और आकाश बैठे थे तो नीलम का फ़ोन आया कि मेरी तबीयत सही नहीं। सोना भी आकाश के साथ नीलम के घर चली गई। दोनों नीलम को हॉस्पिटल ले गए। वहाँ पता चला कि नीलम माँ बनने वाली है। आकाश के चेहरे की रंगत उड़ गई तो सोना ने आकाश से पूछा कि तुम इतना क्यों घबरा रहे हो? मुझे सब पता है, तुम परेशान मत हो, मैं कोई उचित हल निकालूंगी। सोना की बात सुनकर आकाश हैरानी से सोना को देखने लगा। उसकी नज़रें शर्म से झुकी जा रही थीं। वो कुछ कह नहीं पा रहा था। सोच रहा था सोना को कैसे पता चला। सोना उसकी मन स्थिति को समझ गई। फिर उसने सब बताया कि रामू काका ने उन दोनों के बारे में पहले ही बता दिया था। सुनकर आकाश के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा कि सब कुछ जानने के बावजूद सोना ने कितने संयम से काम लिया। वो सोना के चरण पकड़ना चाहता था, लेकिन सोना ने उसे गले से लगा लिया और कहा कि इसमें किसी का कोई दोष नहीं, सब परिस्थितियों का खेल है। फिर नीलम को बुलाकर सोना ने दोनों से कहा कि मेरी तुम दोनों से एक गुजारिश है कि तुम इस बच्चे को जन्म दो और उसे मुझे दे दो। अपने प्यार की निशानी मानकर मैं मातृत्व सुख भी महसूस कर लूँगी और जीव हत्या भी नहीं होगी। लेकिन लोग क्या कहेंगे? नीलम ने कहा, तुम दोनों को विवाह करना होगा। सोना ने कहा, कैसी बात करती हो सोना? आकाश बोला, नीलम मैं ठीक कह रही हूँ। आकाश, तुम दोनों अपनी दुनिया बसाओ, बस मुझे एक जीने की वजह दे दो। ममता से सूखे मेरे मन को मातृत्व का सुख भी मिल जाएगा और मेरी संध्या का वारिस भी। कहते हुए सोना रोने लग गई। नीलम और आकाश ने सोना को गले से लगा लिया। सोना के त्याग से दोनों के आंखों से अश्रुधारा बह रही थी। दोस्तों, कहानी कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कर लेना।